नमस्कार साथियों, आज के इस लाइव सेशन में मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो प्यारे बच्चों देखिए, जो L2 आपके मैथमेटिक्स का पेपर लिया गया था, REET से संबंधित था जो आपका, उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों ने बड़े आराम से दिया होगा पेपर। बड़ा सिंपल सा पेपर था और मैक्सिमम स्टूडेंट ने एवरेज मार्क्स भी काफ़ी अच्छे लिए हैं इस एग्जाम में। तो प्यारे बच्चों, मैं अमित तिवारी, आज का ये लाइव सेशन है, जो लाइव पेपर है हमारा, उसकी शुरुआत करता हूं। देखिए बीच में समस्याएं भी रही। देखिए बच्चों, नेट कनेक्टिविटी वाली समस्या क्षेत्र में काफ़ी रही, इसके कारण थोड़ा सा लेट हो पाया बच्चों। देखिए थोड़ी देरी भले ही हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कुछ होगा नहीं, सब करवाया जाएगा, आप निश्चिंत रहें। और मैक्सिमम बच्चे इस पेपर को अटेम्प्ट कीजिएगा। आपके अगले दिन यानी कि सुबह 10 बजे आपके जो सेकंड पेपर है L1 L2 के दोनों अपलोड कर दिए जाएंगे और लगभग लगभग 400 प्लस स्टूडेंट ने आपके L2 का पेपर दिया है। तो आपको बोलूंगा अगला पेपर बच्चों आंकड़ा 1000 तक पहुंचा दीजिए L2 mathematics का भी आप लोग सारे। अब देखिए रैपिड फायर राउंड खेलेंगे बच्चों, क्योंकि मैं सब कुछ करवा चुका हूं। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह के गुणनखंड है बच्चों, तरीका आप लोगों को पता ही है, सीख चुके हैं पहले भी। यहां लिखा है माइनस सात एक्स, ठीक है, हमें गुणा इस प्रकार करने हैं बच्चों, समझिएगा सारे के सारे इस चीज को। बारह एकम बारह, यानी उन लोगों का या संख्याओं का गुणा तो आए बारह और योग आए बच्चों माइनस सात के बराबर। ओके, अब प्यारे बच्चों आप सभी को पता है, बताने की आवश्यकता नहीं है। टुकड़े क्या करेंगे, माइनस सात के माइनस सात के टुकड़े कर दिए माइनस तीन और माइनस चार। सिंपल सा है। देखिए माइनस तीन का माइनस चार से गुणा करोगे तो तीन इंटू चार प्लस का बारह, दोनों को जोड़ोगे तो माइनस का सात। तो यहां से देखिए कहां माइनस तीन और माइनस चार आ रहे हैं, ये देखिए ये रहे। तो राइट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर दो। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखते जाइए, अरे देखते जाइए आगे आगे किस प्रकार आपको अच्छे अच्छे मेथड मिलेंगे। अब देखिए बच्चों, इसमें इंडिसीज एंड सर्ड्स का घातांक और करनी का यूज हुआ है, दोनों का एक साथ यूज हुआ है, घातांक भी है करनी भी। इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आप सबसे पहले आधार की पहचान कीजिए, दो है। अब जो भी प्यारे बच्चों आपके घात है, यानी कि जो भी घातें आ जाती है, पावर आ जाती है, उनको अंश में लिख दो। एक नौ है एक चार, तो ये आ गया नौ गुणा चार। और प्यारे बच्चों दो की जो पावर है उसके अंश में तो आ गया नौ गुणा चार, यानी जो घात है उनको ऊपर ले जाओ या जो ऊपर है उनको ऊपर ले जाओ, जो करनियां है छह और तीन उनको नीचे लिख दो बच्चों, तो ये आ गया आपके छह गुणा तीन। ठीक है, ये लो डब्बे में बंद कर दो चाहो तो। बीच में है बच्चों गुणा, इसका आधार भी है दो और इधर भी आ गया बच्चों ऊपर की तरफ नौ गुणा चार, और ये जो करनियां हैं उनको नीचे लिख दो छह गुणा तीन। ठीक है बच्चों, अब देखिए काटा पीटी कर दो, नौ चौके छत्तीस, छह तीन अट्ठारह, अट्ठारह से छत्तीस को काटोगे दो बार, इधर भी अट्ठारह से छत्तीस को काटोगे दो बार, तो ये बन गया दो गुणा दो गुणा उधर भी बच गया दो गुणा दो।
यानी दो की घात दो गुणा दो की घात दो, आधार समान है, घातें जुड़ जाती है, दो और दो आ गया चार। तो प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा दो की घात चार। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है तो बच्चों जो घातें हैं वो ऊपर रख दीजिए, जो करनियां हैं उनको नीचे रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। अगला कह रहा है किसी द्विघात बहुपद के शून्यांक हैं, यानी कि जीरोज चार बटा तीन और माइनस एक है तो वह बहुपद होगा। बच्चों आप सभी को पता है द्विघात बहुपद है, द्विघात समीकरण है, उसका मान होता है एक्स स्क्वायर माइनस आपके शून्यांक बोल दो या मूल बोल दो, मूलों का योग ब्रैकेट बंद एक्स प्लस में आता है मूलों का गुणनफल। ये सभी को पता है द्विघात आपके बहुपद कहलाता है। तो देखिए एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग करो, मूलों को जोड़ोगे चार बटा तीन प्लस और माइनस माइनस होगा तो माइनस एक, लेस पे आ गया बच्चों तीन, तीन एकम तीन, चार में से तीन गया एक, एक बटा तीन, यानी ये आ गया माइनस में एक बटा तीन, बाहर आ गया एक्स प्लस में मूलों का गुणनफल। बेटा दोनों का गुणा कर दो, चार बटे तीन गुणा माइनस एक, तो ये क्या बन जाएगा माइनस का चार बटे तीन, ये बन जाएगा माइनस का चार बटा तीन, ठीक है। लेस पे बच्चों देखिए, चलो थोड़ा सोल्व कर लो पहले, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बटे तीन माइनस चार बटा तीन, ठीक है। दोनों का लेस पे ले लो बच्चों तीन, लेस पे तीन आएगा तो बच्चों यहां तीन का गुणा एक्स स्क्वायर से हुआ तीन एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस में बच गया एक्स, माइनस में आ गया आपके चार, बटे में जो एलसीएम तीन लिया उधर जाके जीरो हो जाएगा बच्चों, उसको छोड़ दीजिए। तो बहुपद बन गया तीन x square minus x minus चार, तो ऑप्शन आ जाएगा आपके फोर्थ नंबर। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन था, स्पीड मेंटेन रखना बड़ा जरूरी है, इस चीज को मत भूलिएगा बस आप लोग सारे। सोलह प्लस छह रूट पांच का धनात्मक वर्गमूल, तरीका पता है बच्चों आपको, हमेशा ये बराबर होता है A square plus B square के, और इसकी तुलना करनी है टू ए बी से, ठीक है बच्चों। हमें इसकी तुलना किससे करनी है, डायरेक्ट टू ए बी से बच्चों। तो देखिए दो से इसको छह को काटोगे तो ये आ गया दो तिया छह, यानी कि ए बी बराबर आ गया तीन अंडररूट का पांच, ठीक है। ए बड़ा मान लो, बी छोटा मान लो, ए का मान तीन मान लो, बी का मान मान लो रूट पांच। चेक करते हैं कि अगर A square plus B square बराबर आ रहा है तो ये सही है। तीन का स्क्वायर आ गया नौ प्लस बी स्क्वायर, बी माना रूट पांच को, रूट पांच का स्क्वायर आ गया पांच, नौ और पांच आ गया बेटा चौदह, और यहां से पहला पद भी चौदह ही आ रहा है बच्चों। तो यहां से बच्चों इसका धनात्मक वर्गमूल, धनात्मक वर्गमूल करोगे तो इसको बोल सकते हैं ये है तीन प्लस रूट पांच का होल स्क्वायर, ठीक है। A square plus B square plus two A B बराबर होगा ए प्लस बी के स्क्वायर के, यानी इसको इसके रूप में लिखा जा सकता है, ए है तीन, बी है रूट पांच, तीन प्लस रूट पांच का स्क्वायर, ठीक है। अब वो बोल रहा है इसका धनात्मक वर्गमूल लो, वर्गमूल लोगे तो स्क्वायर कट जाएगी, तो आंसर आएगा तीन प्लस रूट पांच, यानी ऑप्शन नंबर दो।
फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए आराम से चलते हैं बच्चों, बिल्कुल। एक मजदूर सप्ताह में 60 घंटे काम करके चौबीस सौ रुपए कमाता है। यदि उसकी प्रतिदिन की मजदूरी को 40 परसेंट बढ़ा दें और कार्य को 16 से दो बटा तीन घटा दें, तब उसकी आय में प्रतिशत परिवर्तन। अगर प्रतिशत की बात होने बेटा तो इससे कोई लेना देना नहीं है, छोड़ दीजिए, कोई मतलब नहीं है। अब देखिए वो क्या बोल रहा है, मजदूरी बढ़ा रहा है चालीस परसेंट, प्रतिशत को भिन्न में बदल दो, छोटा हो जाएगा थोड़ा। चालीस परसेंट बराबर होता है चालीस बटे सौ यानी दो बटे पांच। बटे वाले मान को प्रारंभिक मान कहते हैं, यानी पहले मजदूरी पांच थी, अब दो उसकी बढ़ गई। और फिर वो बोल रहा है प्रतिदिन का काम सोलह से दो बटा तीन घटा दिया, ये बराबर होता है एक बटा छह, यानी ये प्रारंभिक काम था, ये एक उसने घटा दिया यानी परिवर्तन कर दिया, प्रारंभिक, और ये आ गया बाद वाला जिसे मैंने नाम दे दिया वर्तमान। पहले बेटा एक चीज याद रखो, उसकी प्रतिदिन की मजदूरी की बात है, प्रारंभिक मजदूरी थी पांच, ठीक है, अब उसमें दो मजदूरी बढ़ गई यानी अब मजदूरी होगी सात। अब वो बोल रहा है कार्य को, यानी उसके कार्य की बात कर रहा है, पहले कार्य करता था छह, अब एक काम कम कर रहा है यानी अब काम कर रहा है बेटा पांच ओनली, ठीक है। अब बच्चों समझिए, पांच इंटू छह आ गया तीस, सात इंटू पांच आ गया पैंतीस। इसको किससे काटे, पांच से काटो छह बार, पांच से काटो सात बार। अब हो रहा प्रतिशत परिवर्तन। प्रारंभिक में प्यारे बच्चों उसकी आय थी छह, अब होगी सात। चाहते तो बच्चों यहाँ पांच से पांच काटते तो भी छह सात डायरेक्ट आता, छह से सात होगी बच्चों। बढ़ कितना गई देखिए, यहाँ जगह है लिखता हूं, बढ़ गई एक आय। आपको कैसे पता चला एक बढ़ी, क्योंकि देखिए पहले छह रुपए थे मान लो, अब मिल रहे हैं सात रुपए, यानी एक रुपया बढ़ गया। किसके सापेक्ष बढ़ा, छह के सापेक्ष, जिससे तुलना होती है मैथ में उसका मान नीचे गुणा में आ जाता है सौ, जो प्रतिशत में निकालते हैं। एक बटा छह बोल दो या सौ में छह का भाग दोगे तो उत्तर आ जाएगा बेटा सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। तो यहां से बच्चों राइट आंसर आ जाएगा आप सभी के ऑप्शन नंबर दो। सिंपल सा क्वेश्चन था ये भी, हर क्वेश्चन की भांति। दो के ऊपर बात, अरे बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ये तो बालकों ध्यान दीजिएगा। यानी दशमलव से पहले बार आ जाए और बाद में क्या होता है, देखिए बच्चों डायरेक्ट बताओ, अगर दशमलव से पहले बार आ जाए तो इसे ऋणात्मक अंक माना जाता है, यानी इसको मैं बोल सकता हूं माइनस का दो प्लस का पॉइंट तीन, जीरो पॉइंट तीन बोलो चाहे पॉइंट तीन बोलो, इसको बोल सकते हैं प्लस का अंक को एक तरफ लिख दो और दशमलव अंक को एक तरफ, यानी प्लस का जीरो पॉइंट तीन बार। इसको भी चाहो तो चलो जीरो पॉइंट तीन ही कर दो, ठीक है, प्लस का दो प्लस का जीरो पॉइंट तीन अलग अलग कर दिया। अब इसको अलग अलग कर दो, अगर दशमलव से पहले बार हो तो उसे ऋणात्मक अंकन बोलते हैं, यानी ये बन जाएगा आपका माइनस का दो, ठीक है बच्चों, और ये आ गया प्लस का जीरो पॉइंट तीन के ऊपर बार।
दशमलव से अगर पहले बार हो तो उससे माइनस बोलते हैं, ये चीज मत भूलिएगा। जो जो कट रहा है काट दो, प्लस दो माइनस दो प्लस दो माइनस दो सब कट गया। जीरो पॉइंट तीन, जीरो पॉइंट तीन यानी ये बन गया जीरो पॉइंट छह। आगे कुछ नहीं है तो चाहो तो जीरो जीरो कुछ भी लगा दो। जीरो पॉइंट तीन बार, जीरो पॉइंट तीन बार। बेटा देखिए इस बार का मतलब होता है पुनरावर्ती, यानी जीरो पॉइंट तीन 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 तीन, और एक और जीरो पॉइंट तीन बार है उसका मतलब होगा जीरो पॉइंट तीन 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 चलता जाएगा। इनको जोड़ोगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट छः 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 छः, जिंदगी भर चलता जाएगा। यानी इन दोनों का जोड़ मैं चाहूं तो डायरेक्ट जीरो पॉइंट छः के ऊपर बार भी बोल सकता हूं। तो मैं चाहूं तो यहां पे देखिए दोनों का जो योग बचा वो बचा जीरो पॉइंट छह बार। कैसे आया? तीन बार तीन बार इन दोनों को जोड़ो तो ये आ जाएगा, यानी ये बन गया जीरो पॉइंट छः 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 चलता जाएगा। जोड़ दो छः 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 छः, छः और छः बारह का दो हासिल आ गई एक, यानी एक पॉइंट दो छः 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 छः, ये अनगिनत टाइम चलता जाएगा। तो बच्चों एक पॉइंट दो और जिस अंक की पुनरावर्ती होती है दशमलव के बाद उसके ऊपर लगा देते हैं बार। तो बच्चों उत्तर आ जाएगा एक पॉइंट दो छह के ऊपर बार, यानी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। ठीक है, दोबारा देखिए, अगर दशमलव से पहले के अंक पे बार हो तो हमेशा उसे ऋणात्मक अंक मानना है, और उसके बाद में बार हो तो इसका मतलब होता है उस अंक की पुनरावृत्ति बार बार हो रही है, इसलिए उसके ऊपर बार लगा दिया। सिंपल सा। चाहे तो इसको ये भी बोल सकते हैं जीरो पॉइंट तीन बार का मतलब होगा तीन बटे नौ। ये कैसे है, किस प्रकार है, ये बारी आएगी जब मैं डिटेल में बताऊंगा आपको, निश्चिंत रहें। अगला क्वेश्चन है, एक दिल के टूटने पर, बेटा यहां पे दिल टूट रहा है किसी का, और दिल के टूटने पर भावनाओं का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पांच है। मान लीजिए ये रहा, किसी का दिल था तीन हिस्सों में टूट गया, तीन चार पांच में, ठीक है, ये भावनाएं थी। यदि दिल की कीमत भावनाओं के वर्ग के समानुपाती हो तथा दिल के टूटने पर व्यक्ति को चौरानवे सौ रुपए का नुकसान होता है, तो टूटने से पहले व्यक्ति के दिल की मूल कीमत। अब बेटा नुकसान कब होगा? अरे नुकसान तो तब होगा जब उसने इतने रुपए के कोई गिफ्ट वगैरह, चॉकलेट्स गिफ्ट वगैरह उसको दिए होंगे, ठीक है। अब बेटा एक बात बताओ, ये तीन टुकड़े मैंने जोड़ दिए, यानी ये तो है टूटने के बाद, टूटा किस अनुपात में? तीन चार पांच में। ये है टूटने से पहले, यानी बेटा इन तीनों को अगर मैं जोड़ दूं तो पांच और चार नौ और तीन बारह, ठीक है। यानी कि प्यारे बच्चों उसकी टोटल भावनाएं थी इस अनुपात में थी कि पांच चार नौ और तीन बारह।
और आपको पता है कीमत है भावनाओं के वर्ग के बराबर। बारह का वर्ग आ गया एक सौ चौवालीस इकाई। और यहां देखिए बच्चों कीमत की बात करें तो तीन टुकड़े हो गए तो सभी की कीमत अलग अलग निकलेगी। पहले का वर्ग करो, तीन का वर्ग नौ प्लस चार का वर्ग सोलह प्लस पांच का वर्ग आ गया पच्चीस। इनको जोड़ो पच्चीस और पच्चीस पचास इकाई। अनुपात हमेशा इकाई में मापे जाते हैं, ये भी इकाई में, ये भी इकाई में। बेटा दिल था एक सौ चौवालीस इकाई का और लास्ट में बच्चों जब उसका टूट गया तो कीमत रहेगी पचास इकाई। बीच में लिखता हूं जगह कम है, यानी कि नुकसान हुआ है। एक सौ चौवालीस में से पचास को घटाओगे तो नुकसान आ गया चौरानवे इकाई का। लेकिन वो कह रहा है अनुपात में तो सर चौरानवे है, लेकिन रुपए में चौरानवे सौ है, तो चौरानवे इकाई बराबर आ गया चौरानवे सौ बच्चों। ठीक है, चौरानवे सौ से काटिए एक बार, चौरानवे सौ को काटिए एक बार, दो जीरो दो जीरो, ये लो एक इकाई बराबर आ गई बेटा सौ रुपए के। ठीक है, उसने बोला दिल की मूल कीमत यानी टूटने से पहले बेटा एक बराबर सौ रुपए, मूल कीमत थी एक सौ चौवालीस इकाई। जब एक बराबर सौ रुपए तो एक सौ चौवालीस बराबर एक सौ चौवालीस गुना सौ, यानी एक सौ चौवालीस के आगे दो जीरो लगा दो तो मूल कीमत आ गई चौदह हजार चार सौ, ऑप्शन नंबर दो। समझो दोबारा, तीन चार पांच में टूटा, पांच चार नौ और तीन बारह पहले आ गया। अब वो बोल रहा है कीमत है भावनाओं के वर्ग के बराबर, समानुपाती यानी बराबर, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, तीन चार पांच का कुल वर्ग करा तो योग आया पचास। दिल था एक सौ चौवालीस रुपए का, बिका बच्चों ओनली पचास रुपए का, नुकसान हो गया चौरानवे का। आपका चौरानवे क्वेश्चन के चौरानवे सौ के बराबर है। ठीक है, तो बच्चों चौरानवे बराबर आ गया चौरानवे सौ, एक बराबर सौ तो एक सौ चौवालीस बराबर आ जाएगा चौदह हजार चार सौ। बाद का पूछे तो पचास गुना सौ यानी पांच हजार। ठीक है, एक घड़ी छियानवे रुपए में बेचने पर उसके क्रय मूल्य के बराबर प्रतिशत लाभ होता है, तो घड़ी का क्रय मूल्य। ये द्विघात समीकरण बना के मत करना, मुझे अच्छा नहीं लगता वो तरीका। अब डायरेक्ट ऑप्शन उठाएं, अगर पचास रुपए है क्रय मूल्य तो लाभ भी होगा पचास परसेंट, एक सौ चौदह रुपए है तो एक सौ चौदह परसेंट, साठ रुपए है तो साठ परसेंट, अस्सी रुपए है तो लाभ होगा अस्सी परसेंट। क्यों? वो बोल रहा है क्रय मूल्य के बराबर प्रतिशत में लाभ होता है। पचास रुपए अगर होता बेटा, पचास का पचास परसेंट यानी आधा, पचास का आधा होता है पच्चीस, और बच्चों पचास और पच्चीस यानी बिकी पिचहत्तर में, वो कह रहा है छियानवे में यानी गलत। एक सौ चौदह रुपए सीधा दिया है, एक सौ चौदह का एक सौ चौदह परसेंट छियानवे सोचे बहुत ज्यादा, ये सीधा गलत। साठ का साठ परसेंट, छह छिका छत्तीस, यानी चीज थी साठ की, बेचा तो छत्तीस रुपए ज्यादा मिले, यानी कुल कितने में बेचा छियानवे में। यही हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि छियानवे में बेचा, तो बच्चों आठवें का राइट आंसर आ जाएगा तीन नंबर।
अगर इस टाइप का कभी भी क्वेश्चन देख लो ना आप, कभी भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन आप कभी भी देख लेते हो तो हमेशा बाई ऑप्शन करना, इससे क्या होगा बेटा, समय की बचत होगी थोड़ा। अगला बोल रहा है किसी निश्चित धनराशि पर 10% की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज 400 है, तो चक्रवृद्धि बताओ। बेटा समय दो साल, साधारण ब्याज हर साल बराबर रहता है, टोटल 400 है तो पहले साल भी 200 और दूसरे साल भी 200। ये था एसआई। जब सीआई की बात करी चक्रवृद्धि ब्याज की, पहले साल का साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज होता है समान, यानी 200। अब प्यारे बच्चों जब चक्रवृद्धि ब्याज निकालते हैं तो याद रखना साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में पारस्परिक संबंध होता है। बिना साधारण ब्याज सीखे चक्रवृद्धि नहीं सीख सकते। ये 200 मिल रहा है तो ये 200 तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन चक्रवृद्धि चक्र के रूप में बढ़ना, इसको बोलते हैं ब्याज के ऊपर ब्याज, यानी पिछले ब्याज के ऊपर भी क्या मिलेगा ब्याज, और दर होगी 10%। 200 का 10% होता है 20 रुपए। समझो पहले साल का बराबर दूसरे साल ये 200 है तो 200 तो मिलेगा ही मिलेगा, और पिछले ब्याज के ऊपर ब्याज मिलेगा, तभी तो इसे बोलते हैं ब्याज के ऊपर ब्याज का कंसेप्ट, यानी चक्रवृद्धि ब्याज। पिछला ब्याज इस दूसरे साल से पहले वाले ब्याज पे, यानी पहले वाले साल पे ब्याज था 200, उस 200 पे दर तो 10% कॉमन है सभी की, तो 200 का 10% निकाला तो 20 जोड़ दो, 200 और 200 400, एक्स्ट्रा मिले 20, तो दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज उसी दर से होगा 420 रुपये, यानी ऑप्शन नंबर दो। सबसे प्यारा तरीका है, कोई फॉर्मूला मत लगाना, नहीं समय खराब होगा। दो पासों को एक साथ उछाला जाता है तो दोनों पासों पर समान अंक आने की कुल प्रायिकता। बेटा पासे को उछालने पर कुल निःशेष स्थितियां बोल दो या कुल स्थितियां या कुल परिणाम बनते हैं छह की पावर एन, क्योंकि जब एक पासा होता है ना बच्चों इस प्रकार से देखिए, जो ये आप देख रहे हो ये एक पासा है बच्चों, ठीक है। अब इस एक पासे पे क्या होता है इस प्रकार से, ये आ गया आपके एक, एक सरफेस इस प्रकार आ गई, और फिर आ जाती है बच्चों इस प्रकार ये आ गई दूसरी सतह, फिर इस प्रकार एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, टोटल आ जाती है बच्चों छह सतह आपके, ठीक है, सभी को पता है। अब बच्चों वो क्या बोल रहा है कि उछाल दिया कितनी बार, दो पासे थे, तो प्यारे बच्चों कुल परिणाम यानी एन, उसका मान आ गया छह की पावर दो यानी छत्तीस। और प्यारे बच्चों टोटल आपके जो आउटकम निकले हैं, उसने बोला दोनों पासों पर समान अंक, यानी कि एक पासा ये था और बच्चों मान लो एक जल्दी से बना देते हैं, एक ये था, इस पे भी एक आए, इस पे भी एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पांच पांच और छह छह।
समान अंक आने के प्यारे बच्चों जो टोटल आपके संभावित परिणाम होंगे, यानी जो मुझे चाहिए वो परिणाम कितने होंगे, छह। प्रायिकता P बराबर होती है m अपॉन में n, ठीक है, यानी कि आउटकम आपके जो रिजल्ट ओरिएंटेड है अपॉन में टोटल आउटकम यानी टोटल परिणाम। आपके परिणाम आए छह, कितने में से, छत्तीस में से, काटोगे छह कम छह, छह छह छत्तीस, यानी हर छह में से एक स्थिति ऐसी आएगी बच्चों जब दोनों पासों पे आप लोगों के अंक आएंगे समान, तो आंसर आ जाएगा एक बटा छह यानी ऑप्शन नंबर चार। अगला चल रहा है एक समलम का क्षेत्रफल ये है, ये है, ये है, बीच की दूरी। समलम का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है एक बटे दो समांतर भुजाएं मान लो ए और बी है तो उनका योग गुणा बीच की दूरी एच। क्षेत्रफल है 250 बच्चों, एक बटे दो गुणा दोनों का योग करना बटा जरा, पंद्रह और दस आ गया पच्चीस गुणा बीच की दूरी मान लो एच है। पच्चीस से इस ढाई सौ को काटोगे, पच्चीस से कम पच्चीस, जीरो का जीरो, बटे का दो ऊपर चला गया गुणा में, तो बीच की दूरी h बराबर दो गुणा दस आ गई बच्चों, कितने मीटर, बीस मीटर। ये लीजिए सिंपल सा ऑप्शन आ गया पहला। थोड़ा स्पीड पकड़ते हैं बच्चों इसलिए ताकि मेन पेपर में आप समय ना लगा सको, ठीक है। चलते हैं आगे। कोई गोला जो घन के अंदर, बेटा इस चीज को समझना, देखिएगा इस प्रकार, मान लो मैं आपको एक ही सरफेस लेता हूं, ठीक है, इसकी भुजा ए मान लो। अब वो बोल रहा है इसके अंदर इस प्रकार एक गोला पड़ा है, ठीक है, ये गोले का केंद्र हो गया, ये यहां से यहां तक गोले का व्यास, यानी याद रखना बच्चों कि गोले का जो व्यास है ये बराबर होता है घन की भुजा के, यानी मैं बोल सकता हूं गोले की जो त्रिज्या होगी, यानी जो गोले की जो त्रिज्या होगी, देखिए व्यास होता है दो गुणा त्रिज्या बच्चों, बात करें त्रिज्या की तो गुणा का दो उधर चल गया, तो गोले की त्रिज्या हमेशा घन की भुजा की आधी होगी अगर वो अंदर की ओर हो बच्चों। अब वो बोला सभी सतहों को स्पर्श कर रहा है, देखिए इस प्रकार टच भी कर रहा है, ये सारी की सारी सरफेस को टच कर रहा है, कुछ नहीं करना, अनुपात पूछा कर दो ना। घन का आयतन होता है भुजा क्यूब, अगर उसकी भुजा ए है तो ए क्यूब अनुपात गोले का आयतन होता है चार बटा तीन, पाई की जगह आता है बाईस बटे सात गुणा आर क्यूब, आर की जगह बच्चों गोले की त्रिज्या होगी ए बटे दो, यानी कि आ गया ए बटे दो का क्यूब बच्चों, ठीक है। तो ए क्यूब अनुपात चार बटा तीन गुणा बाईस बटे सात गुणा ए का क्यूब बटे दो का क्यूब आठ, चार से काटो एक बार, चार से काटो दो बार, दो से काटो ग्यारह बार, ए क्यूब से कट गया ए क्यूब, सब कट गया, एक अनुपात ऊपर बचा ग्यारह, नीचे बचा तीन इंटू सात इक्कीस, बटे का इक्कीस ऊपर चला गया तो आंसर आ जाएगा इक्कीस अनुपात ग्यारह।
सिंपल सा क्वेश्चन था ये भी, देखिए आराम से कीजिएगा इस क्वेश्चन को, केवल अनुपातों की बात कर रही है। पहली चीज क्या है बच्चों, इसमें समझने लायक केवल एक चीज है, अगर आपका जो गोला है वो घन के अंदर है और सभी भुजाओं को टच कर रहा है ना बेटा, तो इसका व्यास बराबर भुजा, तो त्रिज्या आधी हो जाएगी। और आपको पता है घन का आयतन भुजा क्यूब और आपके गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, लगा दें। आगे बोल रहा है दी गई आकृति में ओपी समांतर आरएस है, ये ओपी है वो आरएस से समांतर है, तो पी क्यू आर। बेटा कुछ नहीं करना, कोई बात नहीं, इसको और आगे बढ़ा दो। ये 110 है तो ये बच गया कितना, 70 डिग्री। ये 130, हमें पता है आंतरिक ये समांतरित होगी, ये दोनों समांतर है, इसका मतलब इसको बढ़ा सकते हो आगे, कितना ही बढ़ा लो मिलेगी थोड़ी। ये 130 है तो ये हो जाएगा 50। आंतरिक कोणों का योग सदैव होता है 180, ये 50 तो ये शीर्षाभिमुख भी आ गया 50, 70 और 50 120, तो बेटा ये बच गया कितना डिग्री, 60 डिग्री, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होगा 180 डिग्री। पी क्यू आर पूछा है, पी क्यू आर आंसर आ गया बेटा कितना डिग्री, 60 डिग्री। ये लीजिए, सिंपल सा क्वेश्चन था। अब अगला क्वेश्चन बोल रहा है दी गई आकृतियों में ए बी कोण डी ए सी को एक अनुपात तीन में विभाजित करता है। देखिए वो बोल रहा है कि ए बी कोण यानी ए बी ये रहा, ये डी ए सी को इसको, यानी ये अनुपात है एक, ये एक, ये अनुपात तीन, ये 108 है बेटा, तो ये पूरा का पूरा बच गया कितना डिग्री, बहत्तर डिग्री। और बहत्तर को बांटना है एक अनुपात तीन में, यानी कुल अनुपात एक और तीन आगे चार इकाई, यानी एक इसका तीन इसके बराबर है बहत्तर डिग्री, चार एकम चार, चार से बहत्तर को काटोगे तो अट्ठारह, यानी ये इत्तुसा है, ये तो आ गया अट्ठारह, एक बराबर अट्ठारह तो तीन बराबर आ गया बालकों चौपन डिग्री। इसको थोड़ा सा चाहो तो मिटा दो, ये लो एक बराबर अट्ठारह तो बेटा तीन बराबर आ गया चौपन डिग्री। और आगे क्या बोल रहा है, आगे बोल रहा है ए बी बराबर डी बी है बेटा, ये ए बी है ये डी बी के बराबर है, दो भुजाएं बराबर है तो आमने सामने के कोण बराबर, इसके सामने 18 तो इसके सामने भी कितना हो जाएगा 18 डिग्री होगा। 18 और 18 हो गया बेटा 36, तो ये कितना बच गया 100 आपके चौवालीस डिग्री, सही है। ये 144 है बेटा तो ये बच गया 36। चाहो तो इसको डायरेक्ट लिख सकते हो, बाह्य कोण का मान 36 डिग्री आंतरिक अभिमुख कोणों के बराबर होता है, योग के बराबर होता है। चौपन और 36 आ गया बेटा 90 डिग्री, तो जो ये x है ये भी कितना बच गया 90 डिग्री। समझो ये तो तीन अनुपात से चौपन था, ये 36 निकाल लिया, तीनों कोणों का योग होता है 180, ये था चौपन डिग्री, ये निकाल लिया 36 डिग्री। तो बेटा ये कितना बच गया, ये बच गया 90 डिग्री। यही पूछा गया है, एक्स का मान पूछा है 90 डिग्री, आंसर आ गया ऑप्शन नंबर तीन। देखिए सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, डिपेंड करता है आपने उनके अप्रोच को किस प्रकार निकाला है। एबीसी बना लीजिए, ये लीजिए बालकों ए बी सी, और ये एक बना दीजिए डी ई एफ। वो बोल क्या रहा है, ए बी बराबर डी ई है, ए बी ये री ये बराबर है डी ई के, और बी सी बराबर है आपके, ये बी सी है ये बराबर है ई एफ के। तो निष्कर्ष निकालना है बेटा, देखिए समरूपता की बात नहीं हो रही है, यहां से बात की जा रही है सर्वांग समता की। ये सर्वांग समता का चिन्ह होता है, ये सर्वांग समता का चिन्ह होता है बच्चों। सर्वांग समता सभी अंग समान। देखिए बेटा दो भुजाएं बराबर है, अगर उनके बीच का कोण भी बराबर आ जाए, यानी कोण बी बराबर आ जाए कोण ई के, इसको बोल सकते हैं बेटा कोण ए बी सी, यानी कि कोण ए बी सी अगर बराबर आ जाए कोण डी ई एफ के, तो प्यारे बच्चों ये दोनों कोण आपस में क्या होंगे, सर्वांग सम होंगे। और नियम लगेगा भुजा कोण भुजा वाला। तो देखिए कहां ए बी सी और डी एफ आ रहा है, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, यहां आ रहा है। तो बच्चों इसमें आंसर आ जाएगा पंद्रह नंबर में आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार आपका, ठीक है। अगला बोल रहा है कि एबीसीडी एक चक्रीय चतुर्भुज है, कोई सा ही बना लो बेटा, जो मर्जी पड़े ना, ये लीजिए, मर्जी पड़े वो बना लो, ए बी सी डी, ये लो, जो आपको अच्छा लगता है ना आप वो बनाया करो बेटा, बिना टेंशन लिए। एक दूसरे को ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, ये लीजिए बच्चों ओ पर प्रतिच्छेद कर दिया। वो बोल रहा है यदि सी ए बी बराबर है 25 डिग्री, ठीक है, सी ए बी ये इतुसा है 25 डिग्री, फिर बोल रहा है तथा बी सी डी है पिचासी डिग्री, ठीक है, बी सी डी ये पूरा का पूरा है 85 डिग्री, ये लीजिए बच्चों। तो पूछा है सी बी डी कहां गया रे बेटा, C B D, C B D यानी ये वाला पूछा है कितना है। अब बच्चों एक बात आओ, चक्रीय चतुर्भुज का मतलब जिसमें आमने सामने के कोणों का योग होता है 180 डिग्री। ये बेटा पिचासी है तो ये पूरा का पूरा होगा कितना डिग्री, पिचानवे डिग्री, क्योंकि आमने सामने के कोणों का योग होता है 180 डिग्री। अब ये इतना सा है आपके पिचानवे में से 25, तो ये इतना इतना बच गया 70 डिग्री ऊपर वाला, ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं किसी के। अब बच्चों एक बात बताओ सारे के सारे डायरेक्ट, उसने पूछा क्या है, इस चीज को आप सारे के सारे विद्यार्थी बिल्कुल आराम से समझिए। चाहो तो चक्रीय चतुर्भुज को अंदर बना लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता, बात एक ही है। ए बी सी डी की बात हो रही है। देखो बच्चों ये एक दूसरे को इस प्रकार काट रहे हैं, एक दूसरे को इस प्रकार इन लोगों ने काट दिया, चाहो तो इसको बी लिख दो, इसको सी लिख दो, इसको डी लिख दो, एक ही बात है। अब वो बोल रहा है सी ए बी, पहली चीज बोल रहा है सी ए बी, यानी कि जो ये वाला है ना बेटा सी ए बी, ये तो बोल रहा है 25 डिग्री, और बी सी डी, ये रहा बी, ये रहा सी, ये पूरा का पूरा बोल रहा है पिचासी, तो ये बच गया आपके 70 डिग्री। सभी को पता है कि ये आ गया बेटा 70 डिग्री, ठीक है। अब उसके बाद में क्या बोल रहा है, इस चीज को सारे के सारे विद्यार्थी बिल्कुल आराम से समझो। फिर उसने बोला है तो कोण सीबीडी किसके बराबर होगा, देखिए ये रहा सी, ये रहा बी और ये रहा आपके डी। बेटा एक बात बताओ, ये 70 है तो ये डायरेक्ट कितना हो जाएगा, ये भी तो 70 ही होगा ना। जब ये आपके 70 डिग्री है तो ये डायरेक्ट आपके एंगल कितना आ जाएगा, 70 डिग्री आ जाएगा, 70 डिग्री आ जाएगा। तो यहां 70 मिल रहा है क्या कहीं, यहां से राइट आ जाएगा ऑप्शन नंबर 2। सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपके साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में काफी करवा चुका हूं, ठीक है। यहां से आंसर आ जाएगा आपके 70 डिग्री, ओके। उपचारात्मक शिक्षण की प्रक्रिया कब तक चलती रहनी चाहिए, आप लोगों से पहली चीज पूछा रहा है, पूछ रहा है कि उपचारात्मक जो शिक्षण होता है उसकी प्रक्रिया कब तक चलनी चाहिए, ठीक है। अब इस चीज को समझो कि जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर ना हो, जब तक छात्र रुचि ना ले, ओके ना ले, अलग अलग लिख देना, जब तक विद्यालय में समय मिले, जब तक अन्य अध्यापक कक्षा में ना आए। बच्चों हमें उपचार करना है, हम किसी भी व्यक्ति विशेष की बीमारी का उपचार कब तक करते हैं, जब तक वो बीमारी दूर ना हो। यानी उपचारात्मक जो शिक्षण होगा उसकी प्रक्रिया कब तक चलनी चाहिए, जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर ना हो। यानी राइट हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर पहला। अगला क्या बोल रहा है कि सरल ब्याज सीखे बिना चक्रवृद्धि ब्याज समझ में नहीं आ सकता। इनमें क्या संबंध है, ये चीज मैंने बताई थी प्यारे बच्चों। देखिए एक एक संबंध एक ही तरफ का होता है, नहीं होगा। गुणांक देखिए बच्चों, हमें पता है सिंपल इंटरेस्ट, यानी ये दोनों परस्पर एक एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। पहले सिंपल इंटरेस्ट सीखेंगे जैसे पिछले क्वेश्चन में बताया था। तो बच्चों याद रखना, गुणांक का मतलब होता है अनुपातों के रूप में, नहीं बेटा चक्रवृद्धि ब्याज में अनुपात होता है, सिंपल में नहीं होता। तो बेटा इन दोनों में पारस्परिक संबंध होता है, यानी दोनों परस्पर रिलेट करते हैं एक दूसरे से। चक्रवृद्धि ब्याज कब निकलेगा, जब पहले सिंपल निकलेगा फिर ब्याज पे ब्याज लगेगा और चक्रवृद्धि निकलेगा, ठीक है। अगला है किसी बारंबारता बंटन का माध्य और माध्यिका ये है तो बहुलक। प्यारे बच्चों सभी को पता है कि बहुलक बराबर होता है, समझिएगा इस चीज को, बहुलक बराबर होता है तीन गुणा माध्यिका माइनस में दो गुणा माध्य। तो तीन गुणा बेटा माध्यिका है 28 माइनस दो गुणा माध्य कितना है इसका 30, अट्ठाईस तिया चौरासी माइनस तीस दुआ साठ, चौरासी में से साठ को घटाओगे बेटा उत्तर आ जाएगा चौबीस, तो राइट आंसर आ गया ऑप्शन नंबर तीन।
ये लीजिए। देखिए मैं सारे क्वेश्चन इतना जल्दी इसलिए बता रहा हूं ताकि आप लोगों को आंसर पता चले। ये डेमो टेस्ट था आप लोगों की तैयारी को चेक करने के लिए ओनली प्यारे बच्चों, ताकि आप लोग अपनी तैयारी को और अच्छे से जारी रख सकें। और बाकी चीजों में तो देखिए जब टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी हम एक एक चीज को इतना डिटेल में पढ़ने वाले, एक एक कंसेप्ट को। जैसे इसमें तो मैंने क्या किया, आपको चक्रीय चतुर्भुज डायरेक्ट बताया क्योंकि समय अभाव होता है, मेरे को केवल इतना चेक करना है आपकी तैयारी कितनी है, उसके बाद मैं मेरे तरीके से करवाऊंगा। आयत चित्र बच्चों देखिए, आयत चित्र में क्या होता है बच्चों, विभिन्न प्रकार के जो दंड आरेख होते हैं उनके बीच में आपके थोड़ा थोड़ा गैप होता है। यानी पहली बात ये सतत होते हैं, सारे के सारे क्लासिफाइड होते हैं यानी वर्गीकृत होते हैं, और ये बारंबारताओं को व्यक्त करते हैं, फ्रीक्वेंसी को व्यक्त करते हैं, तो इन्हें बोला जाता है सतत वर्गीकृत बारंबारता बंटन। तो ऑप्शन राइट हो जाएगा आपके नंबर तीन। इनके बीच में सभी के गैप समान होता है, इसी कारण ये कंटिन्यूअस रहते हैं बच्चों। अगला है आपके आरेख, ये बना दिया, ओके। अब वो बोल रहा है बाकी चीजें तेल लेने जाए छोड़ो, वो सीधा क्या बोल रहा है कि नागपुर प्लांट में हॉर्न, नागपुर प्लांट ये रहा, हॉर्न है आपके तीन, ओके, अनुपात पुणे प्लांट में उत्पादित हॉर्न अल है। बेटा सिंपल सा ही तो क्वेश्चन है, पुणे में हॉर्न है सात, तो आंसर आ जाएगा बेटा आपके डायरेक्ट तीन अनुपात सात, पहला ऑप्शन बिल्कुल आपके क्या आ जाएगा राइट। कुछ भी नहीं बदला, उसने एक वर्ड बोला कि कुल उत्पादन बराबर है, यानी अगर ये सौ का उत्पादन कर रहा है तो ये भी सौ का कर रहा है, सौ में से बेटा तीन का उत्पादन हॉर्न पे है और इधर सात पे है, तो आंसर आ जाएगा सिंपल सा है तीन अनुपात सात। सिंपल सा क्वेश्चन है। अब वो देखिए क्या कर रहा है, इसका अध्ययन करके जवाब देना है। बैंकिंग व्यवसाय ये रहा भाई साहब बाईस और प्रबंधन व्यवसाय ये रहा, और इसमें अच्छा पुरुषों का बेटा देखिए टोटल दस हजार है, अब दस हजार में बाईस परसेंट है बेटा आपके बैंकिंग में, दस हजार का बाईस परसेंट हो गया बाईस सौ और चौदह परसेंट हो गया चौदह सौ, डायरेक्ट निकाल लिया। अब वो क्या बोल रहा है बेटा, इस चीज को समझो। पहले बोल रहा है कि पुरुषों के अंदर अंतर पूछ रहा है बेटा। देखिए तो बात करें बैंकिंग में पुरुष कितने हैं, बैंकिंग में पुरुष है बेटा बाईस सौ का पिचहत्तर परसेंट, यानी बाईस सौ का पिचहत्तर परसेंट मतलब होता है तीन बटा चार, पिचहत्तर का मतलब होता है पिचहत्तर बटे सौ, पच्चीस थी पिचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, चार से काटो, चार पंजे बीस, दो बचा दो और जीरो बीस, चार पंजे बीस, जीरो का जीरो, साढ़े पांच सौ गुणा तीन आता है सोलह सौ पचास, यानी बैंकिंग व्यवसाय में पुरुष हैं आपके सोलह सौ पचास। और प्रबंधन की अगर मैं बात करता हूं बच्चों, प्रबंधन की बात करें तो चौदह सौ का देखिएगा, चौदह सौ का कितना परसेंट, अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट का मतलब होता है चार बटा पांच, पांच एकम पांच, पांच दो है दस, चार बच गया, चार और जीरो चालीस, पांच आठ है चालीस, जीरो का जीरो, ठीक है, चार जीरो जीरो, चार आठ बत्तीस का दो हासिल आगे तीन, चार दो आठ और तीन ग्यारह। ठीक है बच्चों, अब वो बोल रहा है अंतर, यानी कि इसमें से इसको घटा दो, बड़े में से छोटा, जीरो में से जीरो गया जीरो, पांच में से दो गया तीन, छह में से एक गया पांच और एक में से एक गया जीरो। यानी बेटा इन दोनों में जो डिफरेंस होगा, जो अंतर होगा, वो आ जाएगा कितने का, 530 का। यानी बेटा जो बैंकिंग व्यवसाय और प्रबंधन व्यवसाय है उनमें जो मेल होंगे उनमें अंतर आ जाएगा 530 का। इंपॉर्टेंट कर लेना, टेबुलेशन का क्वेश्चन है, बन सकता है इस बार आप लोगों के एग्जाम में। ठीक है, अब बोल रहा है एक कमरा 40 मीटर लंबा 10 मीटर चौड़ा है तो कमरे का क्षेत्रफल क्या होगा? सीधा सभी को पता है 200 होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई, आयताकार है तो बच्चों सबको पता है। शिक्षक द्वारा दी गई समस्या का हल करने तो बालक ने आयत के क्षेत्रफल के सूत्र का प्रयोग किया, सही है। बालक द्वारा समस्या का हल करने हेतु किस विधि का? बेटा एक बात बताओ, ऐसी कौन सी विधि है जो उदाहरण से नियम नहीं, नियम से उदाहरण पे जाती है? पहले फॉर्मूला बताते हैं और उसी से आंसर निकालते हैं। वो निगमन विधि है बच्चों, आगमन विधि का पूरक है, अपोजिट है, विपरीत है बिल्कुल। तो यहां से तेईसवें में आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अब बोल रहा है गणित के विषय को पाठ्यक्रम में उचित स्थान न देंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा? मानसिक प्रशिक्षण के अवसर कम मिलेंगे, सही बात है। उसका जो आपके मस्तिष्क है प्यारे बच्चों वो डेवलप ही नहीं हो पाएगा। हम गणित में जितनी पजल करते हैं उतनी तर्क करने की आदत डेवलप होती है और माइंड हमारा शार्प होता है। बालकों में नियमित और क्रमबद्ध रूप से ज्ञान ग्रहण करने की आदत विकसित नहीं होगी, सही बात है बेटा। गणित के अध्ययन के अंदर एक खूबसूरती तो है क्रमबद्धता, कंटिन्यूटी भी है बच्चों इसके अंदर, तो ये बात भी सही है। बच्चों में तार्किक दृष्टिकोण पूर्ण रूप से विकसित नहीं हो पाएगा क्योंकि गणित की प्रकृति तार्किक है बेटा, ये बात भी सही है। तो आंसर आ जाएगा उपयुक्त सभी चौबीसवें में, ठीक है। अगला बोल रहा है विज्ञान उस सीमा तक ही, विज्ञान उस सीमा, इसको एक साथ लिख देना, तक ही सत्य है जहां तक कि उसमें गणित का उपयोग। किसने कहा था बच्चों? मेरी एक वीडियो है जो यूट्यूब पे अवेलेबल है गणित की प्रकृति के, जिसमें परिभाषाएं हैं, first grade math, second grade math और REET से रिलेटेड सारी है। वहां लगभग 25-30 परिभाषाएं हैं। मुझे नहीं लगता उससे बाहर पूरे राजस्थान या कोई भी एग्जाम हो अपने स्टेट का, उससे बाहर क्वेश्चन आएगा। तो मैंने एक ट्रिकी परिभाषाएं बनाई है अपनी तरीके की, पहली परिभाषा है पूरे राजस्थान में, उसको जरूर करना। अब बच्चों वो बोल रहा है कि विज्ञान है वो तभी सत्य है जब तक कि गणित है, यानी कि without math we can't understand science. याद है मैंने एक ट्रिक बताई थी, without math we can't understand science, यानी कि ये किसका स्टेटमेंट है? ये है कांट का स्टेटमेंट बच्चों। जो ट्रिक की परिभाषा है, देखिए मैं ये नहीं बोल रहा गणित रटनी नहीं रटनी बच्चों, लेकिन एक नंबर फ्री में मिल रहा है जो 20-25 परिभाषाओं को ट्रिक रूप से रटने में, तो जरूर रटना बच्चों आप। सवाल एक नंबर का है, सिलेक्शन करवा भी सकता है, बाहर भी कर सकता है। निम्न में से कौन गणित का प्रयोग नहीं कर रहा? रीता सब्जी वाले से सब्जी खरीदकर पैसे दे रही है। बच्चों जब तक गणित का नॉलेज ही नहीं होगा पैसे कैसे देगी, इसमें तो हो रहा है।
रीता अपने राम अपने पिता के साथ खेत में पानी दे रहा है। बेटा ये तो नहीं बोला कि पानी उसने 50 लीटर दिया, 500 लीटर दिया, 5000 लीटर दिया, यानी इसमें गणित का प्रयोग नहीं हो रहा। वो घूम घूम के पानी दे रहा है, टेढ़ा पानी दे रहा है, लेट लेट के पानी दे रहा है, कैसे भी दे रहा है, उसकी मर्जी। सुनील अपने पिता की दुकान का हिसाब में मैथ यूज होती है। रानी धूप में सूखे हुए कपड़ों को गिन रही है, इसमें भी मैथ है। तो बच्चों किसमें यूज नहीं हो रही? ऑप्शन नंबर दो में। छब्बीसवें में आ जाएगा आपके दो। सत्ताईसवां कह रहा है कक्षा में बच्चों के मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? आत्मविश्वास बढ़े, बच्चों के तुलनात्मक प्रवीणता की जानकारी शिक्षक को प्राप्त हो सके, बच्चों के विषय ज्ञान में समझ बढ़े और बच्चे कक्षा में नियमित रहे। बच्चों मूल्यांकन किया जाता है, देखिए मूल्यांकन इवैल्यूएशन सभी का होता है और मूल्यांकन से प्यारे बच्चों हम तुलना करते हैं और तुलनात्मक प्रवीणता की जानकारी शिक्षक को प्राप्त होती है कि जब मैं इनका मूल्यांकन कर रहा हूं, मैं इनका जैसे मूल्यांकन जैसे पेपर वगैरह होते हैं, टेस्ट होते हैं, परख होते हैं, मूल्यांकन जब करते हैं तो हमें बच्चे की एबिलिटी के बारे में पता चलता है। तो राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर दो सत्ताईस में। अट्ठाईसवां कह रहा है गणित की तार्किकता की विशेषता नहीं है, शुद्धता, विषयनिष्ठा, मौलिकता, परिणाम की निश्चितता। बच्चों एक देखिए गणित के परिणाम में शुद्धता भी है, मौलिकता भी है और निश्चितता भी, ये तीनों इसकी तार्किकता की विशेषता है। लेकिन प्यारे बच्चों किसी भी विषय के प्रति निष्ठावान नहीं है। प्यारे बच्चों जो गणित की तार्किकता तर्क करने की एबिलिटी है ये निष्ठावान नहीं है, इसके प्रति डेडिकेटेड नहीं है बच्चों, यानी किसी भी विषय के प्रति प्रॉपर आपके निष्ठा की बात नहीं हो रही है। तो यहां से 28 में आ जाएगा दो, क्योंकि तार्किकता है बच्चों, तर्क करने की आदत है, वो शुद्धता है, परिणाम मौलिक प्राप्त होते हैं और परिणाम परिणाम हमेशा निश्चित प्राप्त होते हैं। तो आंसर आ जाएगा आपके दो। अगला है निम्न में से कौन सा सूचना एवं दूर संचार, सूचना एवं दूर संचार तकनीकी उपकरण विशेष तौर पर ग्राफ तथा ज्यामितीय शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी। प्यारे बच्चों जिस प्रकार का आपको ये बोर्ड दिख रहा है ना जिस पे मैं पढ़ा रहा हूं, इसी प्रकार का बोर्ड होता है जो स्पेशली प्यारे बच्चों व्हाइट बोर्ड की तरह ही होता है, जिसमें ग्राफिकल चीजों का यूज मैक्सिमम किया जाता है। प्रोजेक्टर नहीं होता है बच्चों, टेलीविजन मरे ही नहीं होगा। और ये बोल रहा है स्लाइड प्रोजेक्टर, जो स्लाइड के रूप में प्रोजेक्टर लगे होते हैं वो प्रोजेक्टर का हिस्सा है, ये भी नहीं। तो बच्चों उसे बोला जाता है अंतःक्रियात्मक श्वेत पट। ठीक है, श्वेत पटल भी बोलते हैं कई जगह। अंतःक्रियात्मक जो श्वेत पट होता है बच्चों, ये विशेष रूप से आपके ज्योमेट्री जब पढ़ाई जाती है तो इसमें क्या डायरेक्ट ही समझा दिया जाता है, कोई भी डायग्राम होता है वो जल्दी से जल्दी बन जाता है। अगला है बच्चों गणित में त्रुटियों की महत्वपूर्ण भूमिका, ये कथन है गलत है, क्योंकि गणित में त्रुटियों का कोई स्थान नहीं, बिल्कुल गलत बात है, गलत है बच्चों। देखिए चलो पढ़ते हैं पूरा पहले, क्योंकि त्रुटियां लापरवाही दर्शाती है, सही है, क्योंकि बोध कराती है कि बच्चे गणित की अवधारणा की किस प्रकार रचना करते हैं, सही है। अपने प्राप्तांक देखिए बेटा, त्रुटियों की महत्वपूर्ण भूमिका, ये बात बिल्कुल सही है, तीसरा और चौथा दोनों में सब एक सही होगा, यानी ये गलत हो गए, क्योंकि ये बोध कराते हैं कि बच्चे गणित की अवधारणा की किस प्रकार रचना करते हैं। इसका मतलब है कि बच्चे जब भी मैथमेटिक्स को सीख रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं, तो वो कहाँ कहाँ गलतियां कर रहे हैं, यानी जहां जहां गलतियां होंगी बच्चों तो वहां से बालक निश्चित रूप से मैथमेटिक्स में कुछ सीखता है। तो बेटा बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका है, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि बच्चे गणित की अवधारणा की जब रचना करते हैं, जो मिस्टेक होती है वो गलतियों के माध्यम से ही हमें पता चल पाती है, क्योंकि जहां जहां हमारी गलतियां होंगी वहां जैसे टीचर बनाएगा हम बताएगा, हम उन गलतियों को दूर कर लेंगे। तो बेटा ये तीस क्वेश्चनों का सारांश था। अब देखिए, मैं नहीं चाहता था किसी भी कारणवश आपकी देरी हो, नेट इंटरनेट कनेक्टिविटी के कारण बेटा लेट हुए तो चाहे देर हो। देखिए नींद तो हम वैसे ही भूल चुके हैं बेटा, मैं पहले ही कह चुका हूं आप लोगों को, अभी भी समय बहुत लेट हो चुका है। मैं ये नहीं बताऊंगा आपको कि समय एक बजे से ज़्यादा हो रखा है रात को, मैं ये भी नहीं बोलूँगा तीन बजे से कम हुआ है, मैं नहीं बताऊंगा ये चीज़, ये टॉप सीक्रेट है अपना। लेकिन इतना ज़रूर बोलूँगा आप सभी को, आप मेहनत करो यार, हम तो नींद भूल चुके हैं, लेकिन आप भविष्य में एक अच्छी नींद ले सकें उसके लिए आज मेहनत करें। मैक्सिमम बच्चे टेस्ट दें, सारे बच्चे टेस्ट सीरीज से जुड़ें, अच्छे से अच्छे क्वेश्चन करें। मैं विश्वास दिलाता हूं इस चीज़ का, हर बार की भांति इस बार भी आपको क्वालिटी एजुकेशन से मैं कोई समझौता नहीं करने वाला। तो बच्चों काफ़ी समय लगा पेपर में, इसी के साथ मैं AMIT TIWARI अब आपसे विदा लेता हूँ। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अच्छे से अपनी तैयारी करते रहें। Wish you very all the best. अगले टेस्ट के लिए भी ऑल द बेस्ट, जो कि आपके अगले दिन सुबह दस बजे स्टार्ट कर दिया जाएगा और दस बजे से स्टार्ट करना जब तक ये वीडियो आप लोगों के पास होगा, अच्छे से देखिएगा, तुलना कीजिएगा। मिलते हैं आप सभी से, धन्यवाद।